हेलो फ्रेंड्स, मैं Simranjit Singh एंड इस वीडियो में हम प्रिपरेशन करेंगे आईपी पेपर की ट्वेल्थ क्लास के, और हम बात करेंगे MySQL के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। वन इज Distinct keyword और एक हम बात करेंगे Aggregate फंक्शन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Distinct keyword क्या है। तो Distinct keyword क्या करता है? Distinct keyword हम क्या करता है, डुप्लीकेट वैल्यूज को रिमूव करके वो एक ही बार एक वैल्यू को दिखाता है। सो, कहने का मतलब, जैसे फॉर एग्जांपल, चलिए एग्जांपल ले लेते हैं। लेट्स सपोज मेरे पास एक टेबल है एम्प्लॉय नाम का, ठीक है। अब अगर मैं एम्प्लॉय टेबल को रन करूं तो यहाँ पे आप देखोगे एम्प्लॉय आईडी आ रहा है, एम्प्लॉय नेम आ रहा है, डिपार्टमेंट आ रहा है, डेट ऑफ बर्थ, सिटी। अब इसमें से अगर आप डिपार्टमेंट टेबल ले लीजिए तो देखिए हर एम्प्लॉय, अ, काम कर रहा है किसी ना किसी डिपार्टमेंट के अंदर। एक डिपार्टमेंट में मल्टीपल एम्प्लॉय भी हो सकते हैं, जैसे आईटी है। सो आईटी में देखो अनुज भी काम कर रहा है, आईटी में विनय भी काम कर रहा है। सेम है अकाउंट, अकाउंट में कृतिका है, अकाउंट में गुनीत है, ठीक है, राइट। सेल्स में एक है, मार्केटिंग में एक है। लेकिन अगर लेट्स मैं कहूँ कि मुझे कंप्यूटर से सिर्फ डिपार्टमेंट देखने हैं, तो जब मैं डिपार्टमेंट कॉलम यूज करूंगा यहाँ पे फ्रॉम एम्प्लॉय में, तो कंप्यूटर क्या करेगा, बेसिकली कंप्यूटर मुझे सारे डिपार्टमेंट्स के नाम बता देगा, ठीक है, सारी रोज। लेकिन क्योंकि आप देखेंगे कि हमारे पास एक से ज्यादा, एक डिपार्टमेंट में एक से ज्यादा एम्प्लॉय थे, तो इस वजह से वो डिपार्टमेंट नेम भी उतनी बार रिपीट हो रहा है। जैसे आईटी में दो लोग थे, अकाउंट में दो लोग थे, तो, तो अकाउंट दो बार आ रहा है। हम चाहते हैं कि जब आउटपुट आए तो अगर कोई डुप्लीकेट वैल्यू है तो उसे एक ही बार दिखाया जाए, दो बार ना दिखाया जाए या चार बार ना दिखाया जाए, या जितनी बार भी वैल्यूज आए बार बार ना दिखाया जाए, डुप्लीकेसी नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं Distinct keyword, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे Distinct में लिख रहा हूँ डिपार्टमेंट, मुझे दिखाओ किसमें से, एम्प्लॉय, ठीक है। तो अब जब मैं Distinct keyword यूज करूंगा ना डिपार्टमेंट के साथ, तो वो क्या करेगा, वो डुप्लीकेट को रिमूव करके एक ही बार दिखाएगा। देखिए पहले अब आ रहे थे सिक्स, ठीक है। सो अगर मैं ये कमांड चलाऊं, ठीक है, तो कमांड मुझे ये बता रही है कि लेट्स सपोज ये सिक्स वैल्यूज है, यानी कि सिक्स एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, लेकिन डिपार्टमेंट भी सिक्स आ गए क्योंकि एक डिपार्टमेंट में मल्टीपल लोग काम कर रहे हैं, तो डिपार्टमेंट रिपीट हो रहा है। तो मैं एक्चुअली देखना चाहता था सिर्फ डिपार्टमेंट कौन कौन से हैं, तो इसलिए मैंने Distinct लगा दिया कि जहां पे दो तीन डिपार्टमेंट एम्प्लॉयज हैं सेम डिपार्टमेंट में, तो वो एक ही बार दिखाए। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब आईटी एक ही बार आ रहा है, तो मुझे पता लग गया मेरी जॉब में यहाँ पे फोर डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें काम हो रहा है। तो Distinct क्या करता है, Distinct डुप्लीकेट वैल्यू को क्या कर देता है, रिमूव करके सिंगल टाइम दिखाता है, ठीक है। तो this is a Distinct keyword. अब Distinct keyword के आगे चलते हैं, बात करते हैं Aggregate Functions की। सो बहुत इंपॉर्टेंट Aggregate फंक्शन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सो Aggregate फंक्शन क्या करते हैं, Aggregate फंक्शन बेसिकली आपके डेटा को समराइज करने के लिए यूज होता है। सो, जब आपको एक सिंगल वैल्यू चाहिए मल्टीपल वैल्यूज के पीछे, कि एक वैल्यू से मुझे पूरी वैल्यूज के बारे में पता लग जाए, तो हम लोग क्या यूज करते हैं, Aggregate फंक्शन। कुछ कॉमन Aggregate Functions की अगर हम बात करें, जैसे एम्प्लॉय टेबल की बात करते हैं वापस, सो लेट्स सपोज मैं देखना चाहता हूँ, ये देखिए अगर एम्प्लॉय टेबल देखें तो मुझे एक वैल्यू चाहिए समरी। जैसे मैं देखना चाहता हूँ कि कितनी सैलरी मैं टोटल दे रहा हूँ, सो मैं अपने एम्प्लॉयज को कितनी सैलरी दे रहा हूँ, ठीक है जी। तो मैं यहाँ पे एक एग्रीगेट फंक्शन यूज कर लूँगा सम। सो मैं यहाँ पे लिखूँगा sum of salary from employ. तो वो क्या करेगा, सैलरी कॉलम में जितने वैल्यूज हैं उन सबको प्लस कर देगा। ये देखिए 98,000, यानी टोटल 98,000 रुपीज मैं सैलरी दे रहा हूं। तो अगर आप इसको प्लस करोगे 15, 20, 25, 20, 80, तो इसका सम जो है वो वही आएगा जो यहाँ पे हमने एग्रीगेट फंक्शन, ठीक है। अब जैसे आपके पास बहुत ज्यादा रिकॉर्ड है तो एक एक करके प्लस करना डिफिकल्ट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे हमें एग्रीगेट फंक्शन दे दी गई है, जैसे सम, तो एक ही वैल्यू हमें बता देगी कि टोटल प्लस करके बता दिया। सेम आप देखना चाहते थे लेट्स सपोज एवरेज सैलरी कितनी दे रहे हैं, ठीक है। तो we have a function with the name of AVG average. नाम जरूर याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं या कई बार आउटपुट आता है कि सही प्रेडिक्ट करो आउटपुट, सो अगर इन केस अगर आपने नाम फंक्शन का गलत दे दिया है तो फिर आपका आंसर भी गलत हो जाएगा, ठीक है। So let's suppose AVG average denote करता है। सो मैं एवरेज सैलरी देखना चाहता हूँ, मैं रन करूंगा वो मुझे एवरेज सैलरी बता देगा कि यहाँ भी 19,600 एवरेज सैलरी एम्प्लॉय को जाती है। अब अगर यहीं पे आप इस तरह से लिख देंगे एवरेज, ठीक है, तो वो क्या करेगा, वो आपको एरर दे देगा, वो आपका कोड नहीं चलाएगा। ये देखो एरर आ जाएगा नीचे, ठीक है। ये देखिए function average does not exist, क्योंकि इस नाम का फंक्शन ही नहीं है, एवरेज निकालनी है तो वो कहता है एवरेज का सिंटेक्स है AVG, सो आपको AVG लिखना है एवरेज, तब आपकी आउटपुट आएगी, ठीक है। सेम अगर आप देखना चाहते हैं हाईएस्ट वैल्यू, मैं देखना चाहता हूँ सबसे हाईएस्ट सैलरी कितनी है, सो सेलेक्ट मैक्स, मैक्स क्या करेगा, आपको हाईएस्ट वैल्यू दे देगा, ठीक है। सो अब अगर मैं इसे रन करूंगा तो ये हाईएस्ट वैल्यू आएगी, 25,000 हाईएस्ट सैलरी है। सेम अगर मैं देखना चाहता हूं लोएस्ट सैलरी, तो मिन, मिन आपको मिनिमम सैलरी जो है वो रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे जब हम मिन की बात करेंगे, सो अगर हम इसे रन करें, ठीक है, 15,000 मिनिमम सैलरी है। सो एक हमारे पास फंक्शन हो गया एवरेज, ठीक है जी, एक फंक्शन है हमारे पास सम, ठीक है। सो हम सम जब हमने प्लस करना है, सम अगर हमने एवरेज निकालनी है एवीजे, अगर हमने हाईएस्ट वैल्यू देखनी है मैक्स, अगर हमने लोएस्ट वैल्यू देखनी है तो मिन, ठीक है। और एक और बहुत ही खास फंक्शन है हमारे पास काउंट। सो काउंट क्या करता है, काउंट वैल्यूज काउंट करता है कि उस, उस कॉलम में कितनी वैल्यूज हैं, ठीक है। जैसे एक बार फिर से पहले एक टेबल चला के देखते हैं एम्प्लॉय, ठीक है, सो एम्प्लॉय है, सो लेट्स मैं देखना चाहता हूँ डिपार्टमेंट कॉलम में कितनी वैल्यूज है, तो select count department from employees, sorry employ. So आप देखेंगे एक दो तीन चार पांच छह, सो आंसर आना चाहिए सिक्स। ठीक है, सो देखिए आंसर आ गया सिक्स, सिक्स वैल्यूज है। सेम अगर मैं इसे रन करूं तो आपको ध्यान रखना है कि जो Aggregate फंक्शन है वो नल वैल्यू काउंट नहीं करता, जैसे सैलरी है तो आप देखोगे मेरे पास सिक्स एम्प्लॉयज है लेकिन सैलरी फाइव की है, सिक्स की सैलरी नल है, नल मतलब अभी हमने एंटर नहीं की। सो, अगर यही वैल्यू मैं सैलरी कॉलम के ऊपर लगाऊंगा फंक्शन, ध्यान से देखिएगा, अगर यही फंक्शन मैं सैलरी पे दिखाऊंगा तो आंसर क्या आ रहा है फाइव, बट अगर यही फंक्शन मैं डिपार्टमेंट में लगा रहा हूं तो क्या आ रहा है सिक्स। क्यों? क्योंकि डिपार्टमेंट कॉलम में सिक्स वैल्यूज है एंड सैलरी कॉलम में फाइव है, नल काउंट नहीं होता। ठीक है, राइट। और काउंट को यूज करने का एक और तरीका है, यू राइट काउंट, आप कोई कॉलम का नाम ना लिखिए, आप लिख दीजिए स्टार। तो देखिए अब आंसर क्या आएगा, सिक्स। अब ये सिक्स कैसे आया? सिक्स इस तरह से आया कि काउंट स्टार क्या करता है, count star number of records देखता है। सो हमारे पास टोटल रिकॉर्ड कितने थे, सिक्स रिकॉर्ड थे, तो इसलिए उसने सिक्स आंसर दे दिया। तो इस तरह से काउंट फंक्शन करता है। तो ये कुछ Aggregate फंक्शन है जो आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, sum, average, max, min, count, right. चलिए, thank you very much for watching.